हाँ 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 ऐसे उबतने हुए देल के कहाओं में गिरने के पश्चान किसे कवी चीविक बचना असंभव है माता आश्प्र लठ जबिद्यों तिष्चित और इसके साथ ही दैत शत्र विश्रुम की भप्तिका भी अन्थ हो जाएगा माता नहीं स्वामी नहीं ऐसा अनन्थ कौन कितार करता है अरे प्रला को हमारे हरदे की शीतर दायर क्या आप उसे उबर्दे गरस देल में डाल दें कैसे होगा आपसे ये अम्या बहुत बारत को इ इस जगत के समस्त्स पुत्रों के हरदे से पिता के लिए समान ही समान हो जायएगा पिता का नाम सदासदा के लिए क्लंकित हो जाएगा स्वामी पर इच्ष्ट पूस्त दुष्ट के लिए दया चाहती है जो हमारी दैखते जाती और हमारे दैखते सामराज के प्रती निर्दाई होकर विश्रों भब किसे संपत सहा करनेना चाहता है यही उचित होगा अपने पुत्र से पहले उसके माता को ही सुहा हो जाना चाहिए ताकि वो पुत्रवली के हरदे विदारिक तरशी को देखने से पहले मर सके हुआ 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 है हुआ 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 है यह प्रभु हाए है जग्दी श्रीव मैं आपको खोदी खोदी प्रणाव करता हुआ है अब अब अपना कारिया करें में गर्णाव को साथ है मैं श्री विष्णू के श्री चल्मों में जाने के लिए तैयार हुआ हुआ है हुआ है लाल्टो, लाल्टो, लाझ क हुआ कर दोर्णी無 हुआ। हाई हाई हुआ है आखरीरियो! ओमाटा! मेरे उर देखो! ओपो माता! मेरे उर डेखो! माता! लालागा! मेरे पुट्रे! प्रहलाद मेरा प्राम शत्रु केव़ मेरा ही नहीं मेरा अब द सवसित द्योस्प द्याट्य चाति का शत्र विजन है अनिता द llा अप पतर इस्धे को थे कि ऑन द्यार विख कि जो के लाट का नहीं होगा है तोadle अंद करना ही होगा किस चिंता में डुबे होगी है हमारी चिंता एक ही है होलिका जिसे तुम अच्छी तरह चानती हो प्रालाद हमारा वित्रोही पुत्र हमारा परम्शत्रू प्रालाद जिसको हमने अनेको बार थियत्यों के मुख में ठकेला गिन्तु वो हर बार वहांसे छीवित कश निकला इस बार वो नहीं बचेगा भंल म स्क्राट हमां आगर तुमारी बहन ने तुम्हारी प्रहलादवात को दूर करने का उपाय सोच लिया है किया उपाय सोचा है तुम नहीं जानते भाई मैंने अगनी की तपस्य करके अगनी में नर जार जाने की चिद्धी प्राप्त की है और यह सत्वी केवल माता दिती जानती है किम तुर तु महरी सत्वी से दै офब्राmad उसके प्रती अपने स्नेह का प्रदर्शन करूगी। उसी समय तुम सैनिकों को आग जलाने का आदेश देना। संकेत में अगनी प्रजवलीत होगी। और प्रलाद अगनी में जलकर भस्न हो जाएगा। और मैं अपनी सिद्धी के बल पर जिवित ही अगनी से बाहर निकलाओंगी। क्या हुआ भीया, क्या मेरी ये युक्ति तुम्हें ठीक नहीं लगी। तुम्हारी युक्ति तो ठीक है। किन्तु हम ये सोचते हैं कि प्रशलाद ने विश्व भक्ति करके ऐसी चमतकारी सिथियां प्राप्त कर ली है। जिसके कारण वित्ति उससे दूर रहती है। यह नितुम्हारी युक्ति भी उसके सामने युफल हो गई। तो फिर हम क्या करेंगे नहीं भैया इस पार ऐसा नहीं होगा मैं आपको विश्वास दिलाती हूं कि जब तक प्रल्धाद अगनी में जलकर भस्म नहीं हो जाएगा मैं भी अगनी से बाहर नहीं निकलूंगी तो तुम्हारे विचार से हमें ये कारे कब करना होगा आगामी फागुन की शुक्रपूर्णी मा को आगामी फागुन की शुक्रपूर्णी मा को इत्ना ही वठीता, नहीं बच पाएगा प्रहलाद, नहीं मच पाएगा है हं होलीका के अगनी सिनान के लिए ये शीट उत्तम है Łोलीका कै युपाए और आयोजन ही उत्तम है माता शृ अब हमारा लक्ष आवश्व फूरा हो जाएगा जैerc राज इस बार प्रहलात के बचकर निकलने की कोई संभावला नहीं अब तो उसका अंतिम समय आ गया भहिया मत रो माता मत रो जब तुम रोती हो तो मुझे ऐसा लगता है कि जिस भगवान विश्णू पर मेरा विश्वास है उस भगवान पर तुम्हे विश्वास नहीं है तेरे विश्वास से तेरी मा के हरदे की कोमलता बड़ी है मेरे पुत्र इस जगत में मेरे अतिरेंट अन्य कौन ऐसी अभागन मा होगी जिसने अपने प्राणु से भी प्रे पुत्र को बृत्यू के विक्राल जब्रों में बाहर बाहर जाते हुए देखा हूँ ये देखकर मेरे रधे का कोमल घट भूट गया है पुत्र ये आसू वहीं से आ रहे है तुम्हारे इन आसों से मेरा विश्वास ढूबेगा नहीं माता और नहीं तुम्हारे रधे की कोमलता से मेरी भक्ती का मार कच्चा होगा मैं तु यह चाहता हूँ कि मेरी भक्ती और मेरे विश्वास से तुम्हारा रधे पक्का हो अपनी माता का हरदे पक्का करेगा तू तेरी इनी ज्ञान भरी बातों से तेरे प्रती मो और अधिक बढ़ जाता है मेरे पुत्र और जब पुत्र के लिए मो बढ़ता है न पुत्र तो माता का हरदे पक्का नहीं रह जाता वो और अधिक कच्छा हो जाता है अब आप ज्ञान भरी बाते कर रही हैं जो मेरे समझ के बाहर हैं ज्ञान की नहीं विश्वास की बाते करो माता याद करो माता मेरे जन्म के समय भगवान विश्णु ने प्रकटो कर कह था कि वे अद्रिश रूप में हर समय मेरे साथ रहेंगे जब भगवान का आशिरवाद है मेरे सिर पर तो चिंता कैसी और कौन करेगा मेरा विरोध और करेगा भी तो कैसे तेरी इसी विश्वास ने तो तुझे ही नहीं मुझे भी जीवे तरखा है मेरे पूत्र जब विश्वास है तो रोती क्यों हमाता तुझ पर बार बार अत्या चार होता है, अन्याय होता है, वो भी तेरे ही पिता द्वारा, जिसे मैं असाय और विवश होकर देखती रहती हूँ, तो मुझे रोना आता है पुत्र, वो उंद्रिश्यों की दुखर दिस्मृती, मुझे रुला देती है प्रहलाद। इसका एक सरुल उपए है माता, बविश्य में ऐसा कुछ हो, तो तुम मेरे आसपास देखना, तुम्हे भगवान विश्णू नाजर आएंगे, उनकी उपस्तेति का ध्यान करेंगे, तो रोना नहीं आएगा माता, शुब बोल मेरे पुत्र, विधाता न करे, बविश्यों मे एसा कुछ हो, इतनी बार हुआ है, तो फिर हो सकता है माता, इसमें चिंता कैसी, यदि हो जाए, तो वही करना, जो मैंने कहा है, मेरे आसपास भगवान विश्णू को देखना, वे दिखाई ही देंगे, बस समझ जाना, मेरा बाल भी नहीं बाका होगा, नहीं प्रहला, तु देखते रहना भगवान विश्णू को, पर मैं, मैं तो तुझे ही देखती रहूंगी, मेरे तनका रोम रोम, तुझे ही देखता रहेगा, मैं तेरे पास खड़े, भगवान तक नहीं पहुंच पाऊंगी, अरे तुझे छोड़कर, मेरी द्रश्टी इतनी दूर तक नहीं जाएगी प्रलाग, माता, क्यों हो रही हो माता, यही सोच कर, कि तेरे पिता के साथ साथ समझ सासूर जाती, तेरी शत्रू बन चुकी है, तो अकेला नन्ना सा बालक, कब तक उनका सामना करेगा, फिर वही बात, अले माता, मैं नन्ना बालक हूं, पर भगवान विश अपनों तो नन्ने बालक नहीं है, वे सबको पचाडते आये हैं, और सभी को पचाड देंगे, तुमने बार-बार मेरे उपर, उनकी क्रिपा का चमतकार होते हुए देखा है, फिर भी चिंता करती हो, अभी आसू पोच डालो, भगवान विश्य, मुझे अब तक हर विपत अफी से उभारते आये हैं, और भविश्य में उभारेंगे, विधाता करें, ऐसा ही हो मेरे पुत्र, मेरी रक्षा, वो ही करेंगे, हुँ संतान मैं जिनकी, अंग संग मेरे हर पल हो है, हुँ पहचान मैं जिनकी, वो बालक है, मैं बालक हूँ, वो सामीम ता, हादी कॉल मूला ढलक ह tap को बाल, मैं बालक हैं, हुँ प्रौल, मैं बालक है, प्हु पहांन नहीं करें,े लिभानिक रिए टी रक्राभाणों ढुत्र, भाहता है, वो बालक हैं चिजद्ट, अंगस्चान, को दो किश्धिधिरिव से रक्क्षा, यहाँल, सत्य कभी जान सटाना है जिसका मनिकाला मारने वाले से होता है बड़ा पचाने वाला मर के अमर है जिनके हर एक श्वास में हरी का वास हरी बोल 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 मन बोल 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 हरी बोल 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 मन बोल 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 बन करो बंद करो हमारे श्यत्र का नाम लेना प्रहलाद को छोड़ दो अन्यथा तुम्हें भी इसके साथ जला दिया जाएगा प्रहलाद मैं तुम्हारे पिता की बहन अवश्य हो किन्तों तुम पर गिये गए अट्याचरों से मैं बहुत दुखी हो प्रहलाद मैंनी निश्य कर लिया है कि आज यदि तुम्हें चलाने क जोक्रम होगा तो मैं भी तुम्हारे साथ जलकर मर जाओंगी कि अगा मैं गहती हूं इस फूल से खोमल बालक पर अध्य चर्पन करो अनिसा मैं मर जाओंगी नहीं दुष्ट बालक दया और प्रेम को योग नहीं है इसे जल जाने दो नहीं नहीं मैं इसकी बुआ हूँ फिता की नया ना सही मैं इसकी बुआ इतनी निज्ञे नहीं हो सकती यदि आप समने निश्चे करहे लिया है कि इसे भस्म करना है तो मैं भी इसकी साथ भस्म हो जाओंगी इसकी मां कया तो कहा है अपने कक्ष में है उसे इस विशे में क कुछ भी ख्यान नहीं है प्रलाद मेरे बालग है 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 इस पर सोच लो होलिका अब भी समय है जल्ले मरने का विचान प्यास दो नहीं भया मैं प्रलाद पर अत्याचार होते नहीं देख सकते है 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 इस दो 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 भी निनाद चिता में आग लगा दो